नमस्कार दोस्तों, एलटी गणित की हमने एक विशेष सीरीज चलाई है जिसमें हम आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू करवा रहे हैं और इसमें हमने पिछली वीडियो अपलोड करी थी जिसमें हमने Matrix and determinants के एमसीक्यू करवाए थे। तो आज हम इसी का पार्ट सेकंड लेकर आए हैं जिस पर हम आपको Matrix एंड डिटर्मिनेंट के कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू करवाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है 34 वाला, आप देख सकते हैं, if A is a square matrix then adjoint of A T minus adjoint of A का ट्रांसपोज। देखिए टी का मतलब है यहाँ पर ट्रांसपोज, तो मैं इसको डैश से भी दिखा सकता हूँ। तो देखिए सब इसको आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे, इंपॉर्टेंट है आप इसको सॉल्व करना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने एक फॉर्मूला लिख रहा हूँ जो कि हमने पिछली वाली वीडियो में भी बताया था आपको। देखिए A into adjoint of A, ठीक है ना, बराबर होता है आपका determinant of A into I. Okay, I N भी हो सकता है अगर ए आपकी Matrix है ऑफ ऑर्डर एन, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको क्या लिख सकते हैं, adjoint of A into A भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि ये आपका कम्यूटेटिव लॉ को भी फॉलो करता है, इस चीज़ को अपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अब मैं इसी फॉर्मूले का यहाँ पर उपयोग करने वाला हूँ। देखिए मैं क्या करूँगा, बोथ साइड पे ट्रांसपोज ले लूँगा। देखिए अगर मैं बोथ साइड पे ट्रांसपोज ले लूँ तो देखिए क्या होगा, ये हो जाएगा ए इंटू, ध्यान से देखिएगा कि मैं इसको किस तरह से सॉल्व कर रहा हूँ, एडजॉइंट ऑफ ए की आपका मैंने क्या कर दिया, डैश कर दिया, इसका मतलब ट्रांसपोज है यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब ये टी की जगह पे मैं डैश ले रहा हूँ, ठीक है, कन्वीनियंस के लिए। अब आप इसका ट्रांसपोज लेंगे, क्योंकि ये तो स्केलर है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो यहाँ पर आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए का ट्रांसपोज लेंगे, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये तो आपका डिटर्मिनेंट है, वैल्यू है। इसी तरह से अगर आप आई की पावर एन, यानी आप I N actually क्या है, इन, एक आइडेंटिटी Matrix है, अगर आप उसका ट्रांसपोज लेंगे तो अगेन एक आइडेंटिटी Matrix ही आएगी, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके, इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इन्हीं दो को ले लेते हैं फिलहाल, ठीक है। तो आगे होगा क्या, देखिए अब आप बताइए ए बी का जो ट्रांसपोज होता है, ए बी का ट्रांसपोज क्या होता है, ये होता है B transpose into A transpose, हम सभी को पता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसी का रूल का उपयोग करने वाले हैं। देखिए किस तरीके से होगा, यहाँ पर थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर किस तरीके से इसका उपयोग होगा। देखिए ये हो जाएगा adjoint of, sorry, adjoint of A का transpose into A transpose is equal to हो जाएगा determinant of A into I N, ठीक है। अब आप इसको ध्यान में रखेंगे, इसको इक्वेशन नंबर 1 मान लेता हूँ, ठीक। इसी तरीके से अब एक काम करता हूँ, यहाँ पर इसको आप ध्यान से देखिए, मैं काम करता हूँ, इसमें मैं ए को रिप्लेस कर देता हूँ ए ट्रांसपोज से, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, ए की जगह पे क्या रखना है, ए ट्रांसपोज। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, जस्ट लुक एट दिस, यहाँ पर मैं ए की जगह पे ए ट्रांसपोज कर दूंगा तो क्या होगा, A transpose into adjoint of A transpose is equal to हो जाएगा ए ट्रांसपोज का determinant into I N. Okay, कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। देखिए अब आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, जो ए का डिटर्मिनेंट है वो ए ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट के बराबर होता है, ठीक है। आप चेक भी कर सकते हैं, वेरीफाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। ए का आप डिटर्मिनेंट निकालिए चाहे ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट निकालिए, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता। डिटर्मिनेंट के हमें रूल पता ही है कि भाई जो डिटर्मिनेंट का अगर आपने रूल अच्छे से पढ़े होंगे कि अगर हम उसके रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दे तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो इसी तरीके से अगर ए कोई डिटर्मिनेंट है उसका ए ट्रांसपोज ले लेंगे तो भी डिटर्मिनेंट की वैल्यू हमेशा क्या रहती है, सेम रहती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए इस रूल का अगर हम फॉलो करें तो देखिए यहाँ पर से हो जाएगा, ये हो जाएगा A dash A joint of A transpose बराबर हो जाएगा, देखिए इसकी वैल्यू क्या होगी, determinant of A into I N, okay. तो अब अगर आप यहाँ से देखें तो इसका मतलब है अगर आप बोथ साइड देखें तो ये और ये सेम है, तो इसका मतलब है कि ये साइड और ये साइड आपकी सेम होनी चाहिए, है ना। तो ये साइड क्योंकि आपके देखो एल एच एस तो, सॉरी आर एच एस तो सेम है, आर एच एस सेम है तो आप डेफिनेटली आपके क्या हो गए, एल एच एस सेम हो गए। तो यहाँ पर से आप देखिए ये ए ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज दोनों एक सेम जगह पे है, तो डेफिनेटली ये और ये क्या होंगे, बराबर होंगे। इसका मतलब ये है दोस्तों कि जो एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज है वो बराबर है एडजॉइंट ऑफ ए ट्रांसपोज, ठीक है भाई। तो इसका मतलब अगर ये दोनों बराबर हैं दोस्तों तो यहाँ से देखिए adjoint of A transpose minus adjoint of A, यानी इन दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा, ऑफकोर्स नल हो जाएगा, यानी कि नल Matrix. तो इसका आंसर कितना हो गया दोस्तों, नल Matrix हो गया। I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। तो यानी कि जो एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज होता है वो एडजॉइंट ऑफ ए के होल ट्रांसपोज के बराबर होता है, ठीक है। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ओके। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, काफ़ी बेसिक सा क्वेश्चन है। आपके सामने ए दिया हुआ है, आपको A square minus K A minus five I two बराबर नल दिया हुआ है, आपको find the value of K निकालनी है, ठीक है ना। एक काम करता हूँ मैं इसको थोड़ा सा ऐसे लिख लेता हूँ, ये थोड़ा सा देखिए होने को तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन मैं बताऊँगा कि आपको किस तरह से इसको करना है। एक काम करिए, आप जो ये के है, के ए को इधर ले जाइए, ठीक है। यानी कि आप जब A square minus five I two करेंगे तो आपका के ए आएगा, यानी क्योंकि आप इधर ले जाएंगे प्लस आपका जो नल Matrix है, नल Matrix के संग इसको ऐड करेंगे तो के ए ही आएगा। इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे। पहले आप ए की पावर टू निकाल लीजिए, ए की पावर टू का मतलब ए इंटू ए, यानी हो गया देखिए वन थ्री थ्री फोर, और आपने इसको मल्टीप्लाई करना है वन थ्री थ्री फोर, ठीक है। मैं आपको बस ट्रिक बता रहा हूँ कि आप किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, ठीक। अब आप जरा मल्टीप्लाई करिए, ये हो गया तीन तिया नौ और एक ये हो गया दस, फिर ऐसे ही यहाँ पर से हो जाएगा तीन और चार तिया तीन और चार तिया बारह, बारह और तीन आपका कितना हो गया पंद्रह, ठीक है। ऐसी इसको इसको मल्टीप्लाई करो, तीन चार तिया बारह, ये आपका कितना हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। और फिर इसके बाद तीन तिया नौ और चार चौको सोलह, यानी आपका कितना हो गया ये, ये हो जाएगा पच्चीस।
ठीक हो गया। अब इसमें से आपने क्या करना है, माइनस, देखिए A square minus five I two. अब देखिए इसमें से आप टेन, फिफ्टीन और ये भी फिफ्टीन है और twenty five minus five I two, five I two का मतलब आई टू का मतलब है वन ज़ीरो ज़ीरो, तो यानी हो जाएगा फाइव ज़ीरो ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब आप माइनस करिए, देखिए इसमें से माइनस करेंगे, टेन में से फाइव गया फाइव, ये आपका फिफ्टीन ही रहेगा और ये आपका कितना हो जाएगा, देखिए फिर से फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव में से फाइव गया, एक्चुअली कितना बचेगा, ये बच जाएगा आपका देखिए दोस्तों ट्वेंटी, ठीक है ना। अब आप एक काम कर सकते हैं, इसमें से फाइव कॉमन ले सकते हैं। अगर जब आप इसमें से फाइव कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा, देखिए अंदर दोस्तों पाँच ही कम पाँच, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है ना। तो एक्चुअली ये क्या है बस दोस्तों, ये ए है, देखिए यानी इस टाइप की फॉर्म आ गई। तो ये आ गई देखो फाइव इंटू ए आ गई, आ गई ना। तो इसका मतलब के बराबर क्या रहा होगा, फाइव रहा होगा। तो निकालने का तरीका ये रहेगा इसको, रादर देन कि आप इसको पूरा सॉल्व करिए, आप इस तरीके से इसको निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस बताना था कि आपको किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ए बराबर है A I J is a scalar matrix then the trace of A. देखिए हमने आपको कल भी बताया था कि जो ट्रेस ऑफ ए होता है वो एक्चुअली क्या होता है, जितने भी प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट होते हैं उनका सम होता है। तो प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट कौन कौन होते हैं, A one one, A two two, A three three, इनका सम करना है। तो आप बताइए इनका सम कैसे करेंगे, इसको कैसे लिखेंगे, ए आई आई, ठीक है ना, और यह कितना हो जाएगा समेशन आई, ठीक। तो कहने का मतलब है ये हो जाएगा A one one, A two two, A three three, इनका आपने क्या कर देना है, सम कर देना है। तो ये आपका ट्रेस होता है। तो यहाँ से अगर आप देखें तो इसका आंसर क्या हो गया, डी हो गया, ठीक है। इस तरह से आपको ध्यान में रखना है। अब इसके बाद देखिए ए बराबर A I J is a scalar matrix of order N cross N such that A I बराबर के, तो आपको बताना है for all I then the trace of A. अब बस ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब ए एन क्रॉस एन की Matrix है तो ये कहाँ तक जाएगा दोस्तों, ये एन एन तक जाएगा, ठीक है। ये कहाँ तक जाएगा, एन एन तक जाएगा। अब आपको पता है कि इसकी वैल्यू है के, हर की वैल्यू के है, तो के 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 कहाँ तक ऐड करेंगे, एन टाइम्स तक। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों, एन इंटू के हो जाएगी, ठीक। तो इसका आंसर कितना हो गया, एन इंटू के, ठीक। अच्छा, अब इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है 14 वाला कि भाई आपको दे रखा है कि भाई एफ अल्फा बराबर इतना और alpha is the element of real number, then आपको एफ अल्फा का इन्वर्स निकालना है। देखिए अगर आप इसको नॉर्मली करेंगे तो काफ़ी लंबा पड़ेगा, आप इसका इन्वर्स निकालने में आपको समय लगेगा, ठीक है ना। अब मैं इसको क्या करता हूँ, कोशिश करता हूँ ऑप्शन से ही इसको सॉल्व करने का प्रयास करता हूँ। देखिए मैं एक काम करूँगा कि एफ अल्फा को एफ माइनस अल्फा से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है ना। देखिए एफ अल्फा और एफ माइनस अल्फा को जब मैं मल्टीप्लाई करूँगा और अगर मेरे को आई मिल गया, कहने का मतलब है कि आप बताइए जब ए इंटू बी करते हैं और बराबर अगर आई आ जाए तो, तो बी क्या होता है, ए का इन्वर्स होता है। तो इसका मतलब है कि जो एफ माइनस अल्फा है वो क्या होगा, डेफिनेटली एफ अल्फा का इन्वर्स होगा, होगा नहीं होगा, वो क्या हो जाएगा, एफ अल्फा का इन्वर्स हो जाएगा अगर इन दोनों का प्रोडक्ट करने पे आई आ गया। तो बस हमें यही चीज़ को प्रूफ करना है, अगर नहीं आए तो आगे बढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले आप इसको कैसे मल्टीप्लाई करिए, देखिए ये एक तरह की ट्रिक होती है कि हम इस तरीके से आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना, ऐसे क्वेश्चनों को जिसमें हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक। तो ये देखिए यहाँ पर हो गया साइन अल्फा ठीक है, ये हो जाएगा कॉस अल्फ़ा, ये हो गया ज़ीरो ज़ीरो वन, नहीं सॉरी ये ज़ीरो है, ज़ीरो वन, ओके। अब आप इसको मल्टीप्लाई करिए। अब आपने क्या करना है, अल्फ़ा की जगह पे माइनस अल्फ़ा रखना है। तो भाई आप दिमाग से लगाइए, अल्फ़ा की जगह पे माइनस अल्फ़ा रखना है, cos minus alpha, cos minus alpha क्या होता है, कॉस अल्फ़ा ही होता है, ठीक है। तो, तो क्या cos alpha, sine minus alpha, minus ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस साइन अल्फ़ा यानी प्लस साइन अल्फ़ा हो जाएगा, ठीक है। और फिर ये आपका देखिए वन है, और इसके बाद सॉरी ये ज़ीरो है, सॉरी मैं बार बार गलती कर रहा हूँ, ये ज़ीरो है, और साइन माइनस अल्फ़ा यानी हो जाएगा माइनस साइन अल्फ़ा, और ये हो जाएगा फिर से cos alpha, then zero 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 one, okay. बस अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए। देखिए जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, पहले मैं एक काम करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ। देखिए आप इसको मल्टीप्लाई करिए, इसको आप मल्टीप्लाई करने की कोशिश करिए, देखिए क्या आएगा। देखिए आपने इसको मल्टीप्लाई करना है, देखिए कॉस अल्फ़ा और ये आपका इससे मल्टीप्लाई होगा, देखिए cos square alpha plus sine square alpha कितना होता है, वन होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगली इससे मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए हो जाएगा cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha, that is zero, okay. इसी तरह से यहाँ पर ये ज़ीरो हो गया, ये भी ज़ीरो हो गया, और ये one into zero into one हो गया, तो ये भी आपका कितना हो गया, ज़ीरो हो गया, ठीक। इसी तरह से अब आप इसको करिए, इसको मल्टीप्लाई इससे करिए, देखिए क्या होगा, sine alpha cos alpha minus cos alpha sine alpha, that is zero, okay. और इसके बाद फिर यहाँ से sine square alpha plus cos square alpha, ये वन हो गया, इसी तरह से ज़ीरो आ गया। इसी तरीके से आप इसको मल्टीप्लाई करिए, देखिए ये तो ज़ीरो ही आ रहा है, फिर ये भी ज़ीरो आ रहा है, और फिर इसके बाद ये देखिए क्या आ जा रहा है, वन आ जा रहा है, ओके। तो ये क्या आ गया, आई आ गया, आ गया ना। तो इसका मतलब है कि भाई एफ अल्फा को जब मैं एफ माइनस अल्फा से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आई आ जाता है। तो इट सिंपली मीन्स दैट कि भैया जो एफ माइनस अल्फा है it is nothing but the inverse of F alpha, कह सकते हैं ना। तो इसका मतलब है कि एफ अल्फा का जो इन्वर्स है वो एफ माइनस अल्फा है इस केस में। तो बस इसका जो आंसर है वो कितना हो गया, ए हो गया, ओके। इस तरीके से हम दोस्तों इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी कुछ इसी तरीके का है। देखिए सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। अब आपको क्या है, एफ एक्स की वैल्यू है, एफ एक्स की वैल्यू आपको दे रखी है, जी वाई की वैल्यू दे रखी है, ठीक है, जी वाई की वैल्यू है वाई में होना चाहिए, ठीक है, इसमें थोड़ा शायद ये मिस्टेक है, जी वाई हो गया, ठीक हो गया, कोई बात नहीं। अब आपको F X into G Y का इन्वर्स निकालना है, ठीक है। अब आप बताइए F X into G Y का इन्वर्स क्या होगा, बताइए का इन्वर्स। अब बताइए ए बी का इन्वर्स क्या होता है, B inverse into A inverse, जानते हैं हम। तो भाई इसकी यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा देखिए जी वाई का इन्वर्स इंटू एफ एक्स का इन्वर्स, ठीक है ना। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था कि भाई जो जी वाई का इन्वर्स है यानी एफ एक्स का जो इन्वर्स होता है इस केस में, इस केस में होता है आपका कितना, जी ऑफ माइनस वाई, ठीक है ना, जी ऑफ माइनस वाई, और ये क्या हो जाएगा बताइए, एफ ऑफ माइनस एक्स, है ना। अभी हमने पढ़ा इसके बारे में, तो G of minus Y F of minus X, तो इस तरह से देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, ओके।
ओके, इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है ए बराबर A I J is a scalar matrix of order n cross n such that A I I बराबर के फॉर ऑल I, then आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू निकालनी है। देखिए आप समझ लीजिए कि स्केलर Matrix कौन सी होती है। स्केलर Matrix वो होती है जिसमें आपके प्रिंसिपल डायगोनल के अलावा सारे एलिमेंट जीरो होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके 5005। ध्यान में रहे कि जो प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट होते हैं वो सारे सेम होते हैं। यहाँ पर स्केलर Matrix और डायगोनल Matrix में यही अंतर है दोस्तों कि जो डायगोनल Matrix हैं उसके जो एलिमेंट्स हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन स्केलर Matrix के आपके जो सारे एलिमेंट हैं वो सेम रहते हैं, ठीक है ना। एक तरीके से जो आपकी आइडेंटिटी Matrix है वो भी आपकी एक स्केलर Matrix है, क्योंकि आपकी स्केलर Matrix वो एक इस तरह की स्केलर Matrix है जिसमें आपके प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट क्या हो जाते हैं, वन हो जाते हैं, ठीक है। जबकि जैसे अगर आपकी स्केलर Matrix है उसको हम इसको इस तरह से दिखा सकते हैं zero k, now k can take any value, ठीक है। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर ही आपके सामने क्या है, एन क्रॉस एन की एक स्केलर Matrix है, इसको आपने ध्यान में रखना है, आपको इसका डिटर्मिनेंट निकालना है जो कि बहुत ही सिंपल है, ठीक। अगर आपको Matrix के बारे में नॉलेज है तो आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे, ये आपकी इस तरह की Matrix है, के जीरो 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 ऐसे करके जीरो के जीरो, ठीक है, और फिर जीरो जीरो और इस तरह से के, ठीक। अब आप बताइए जब आप इसका डिटर्मिनेंट लेंगे, देखिए इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, के इंटू आई लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ बिल्कुल, क्योंकि के कॉमन लूंगा वन अंदर हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसका अब आप ये सपोज करो ए है, अगर आप इसका डिटर्मिनेंट लेंगे तो क्या होगा बताइए, आप ये हो जाएगा के I N, ठीक है। तो के जब बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा भाई, के की पावर एन, क्योंकि एन टाइम्स है, है ना, उसका ऑर्डर कितना एन है, तो डेफिनेटली के क्या होगा, एन टाइम्स बाहर आएगा। और भाई determinant of identity matrix that is one, तो के की पावर एन, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपका कितना हो गया भाई, के की पावर एन हो गया, बहुत सिंपल, ठीक है। इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं, ओके। अब इसके बाद देखिए दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो भी सेम टू सेम ऐसी ही है कि भाई ए बराबर A J is a square matrix. अब स्क्वायर Matrix ने square matrix of order n cross n, अभी लास्ट टाइम हमने इस टाइप का क्वेश्चन आपको बताया भी था, ए आई जे है, ठीक है। अब ए आई जे की फॉर्म में है तो बताइए भाई जो के ए है इसका डिटर्मिनेंट क्या हो जाएगा, तो ऑफकोर्स इसका क्या होगा भाई, आपको मैंने पहले ही बताया क्योंकि के है वो क्या होगा आपका एन टाइम्स आएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो यानी एन रोज से या एन कॉलम में से बाहर आएगा तो के की पावर क्या हो जाएगा n, and then determinant of A, तो के की power n into determinant of A. Now determinant of A, अब जो भी इसकी वैल्यू होगी, अगर ये आई होता तो इसका वैल्यू क्या हो जाती, वन हो जाती, ठीक। तो पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, यहाँ पर बस फ़र्क इतना है कि ए की जगह पे आई की जगह पे ए आ गया, ठीक, और कुछ नहीं है इसमें। ओके दोस्तों, अब कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसको हम ओरली सॉल्व कर सकते हैं। देखिए फोर्टी फोर्थ वाला क्वेश्चन है, if A and B are matrix such that A B and A plus B both are defined. कहने का मतलब है कि ए और बी इस तरह की Matrix है कि भाई ए बी भी निकल जाता है और ए प्लस बी भी निकल जाता है, बोथ आर डिफाइंड. Then आपको इन चार ऑप्शन में से जो सही है वो बताना है। अब आप बताइए कि पहले कि ए बी और ए प्लस बी कब निकलेगा। देखिए सबसे पहले आप ए प्लस बी का रूल देखिए। ए प्लस बी का रूल ये कहता है कि दो Matrix का एडिशन तभी हो सकता है जब वो दोनों सेम ऑर्डर की हो। मान लेते हैं कि दोनों का सेम ऑर्डर है, एम क्रॉस एन और एम क्रॉस एन, ठीक है ना।
दोनों का ऑर्डर सेम हो, यानी एम क्रॉस एन और एम क्रॉस एन की होनी चाहिए, ठीक। अब आप बताइए ए बी की, ए बी का मतलब ये कहता है कि सपोज करो, क्योंकि हम तो ए का ऑर्डर एम क्रॉस एन मान चुके हैं, तो कहने का मतलब ये है कि इन दोनों का मल्टीप्लाई तभी होगा कि जब ए के नंबर ऑफ कॉलम्स, ए के नंबर ऑफ कॉलम बी के नंबर ऑफ रोज के बराबर होंगे। तो इस तरीके से देखा जाए तो बी को एन होना चाहिए, एन क्रॉस पी होना चाहिए, लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि भाई बी का जो ऑर्डर है वो तो एम क्रॉस एन है, है ना। तो यहाँ पर ये तो आपका एन है, ये तो फिक्स है, और इसको भी आपका क्या होना चाहिए, एन होना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि जो आपका एम है वो एन के बराबर होना चाहिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ से एक चीज़ निकल के आई कि जो एम और एन है वो दोनों के दोनों बराबर होंगे, ठीक है। फिर से बता देता हूँ कि ए प्लस बी है, यानी दोनों को आपने क्या करना है, दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, तभी जाके वो दोनों ऐड हो पाएंगे। जब दोनों ऐड हो पाएंगे, मान लेते हैं दोनों का ऑर्डर है एम क्रॉस एन और एम क्रॉस एन, मान लेते हैं कि एम और एन अभी बराबर नहीं है, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के लिए क्या चाहिए कि जो इसका एन है, यानी कि इसके नंबर ऑफ कॉलम है, दूसरे के नंबर ऑफ रो के बराबर होनी चाहिए। अब यह ये तो है भाई M, M cross N, B भी तो एम क्रॉस एन है, इसको भी एम क्रॉस एन मान, तो यानी जो एन है वो एम के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से क्या निकल गया कि एम और एन दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब ये है कि A and B are square matrix of same order. जब दोनों का ऑर्डर सेम रहेगा तभी जाके वो दोनों, ये दोनों के दोनों क्या होंगे, डिफाइंड होंगे। तो इसका मतलब है कि A and B are square matrix of same order, तभी जाके ये क्या होगा, डिफाइंड होगा। तो आप इसके चारों ऑप्शन देख सकते हैं। A and B can be any two matrix, नहीं। A and B are square matrix not necessarily of same order. देखिए सेम ऑर्डर तो होना ही पड़ेगा, सेम ऑर्डर के बिना तो हो ही नहीं पाएगा, ठीक है ना। और इसके बाद ये हो गया कि भाई A and B are of square matrix of same order, तभी जाके ये पॉसिबल है, ठीक है। इसके बाद एक और बहुत बेसिक सा question, if A is a matrix and such that आपको एक, अ, एक Matrix की आपकी इक्वेशन दे रखी है, आपको ए इनवर्स निकालना है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए three A cube plus two A square, कई लोगों को शायद ये भी ना आए, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि देखिए हमारा मोटिव यही है कि आपको बिल्कुल लो लेवल से अच्छी नॉलेज मिल जाए। देखिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, इस तरह के, अ, <clears throat> को सॉल्व करने के लिए आप क्या करते हैं, ए इनवर्स से इसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए अगर आप इसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, देखिए हो जाएगा थ्री इंटू, जब आप इसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे दैट विल बिकम ए की पावर टू। इसको मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ, वैसे कायदे से ये क्या होगा कि यहाँ पर आएगा A cube into A inverse, और फिर इसके बाद यहाँ पर लगेगा एसोसिएटिव लॉ, फिर ये हो जाएगा A into A inverse that is I, फिर आई को मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना सब हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो ए को ए के पावर टू को इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आ जाएगा। अब five A into A inverse, यहाँ पर आई की जरूरत पड़ेगी तो आई लिखना पड़ेगा, और I into A inverse that is A inverse, और ए इनवर्स को जब आप जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, ओ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ओ ही आएगा, ठीक। तो अब आप बताइए कि भाई ए इनवर्स की यहाँ से क्या निकल के आया, ये निकल के आया minus three A square plus two A plus five I, okay. इस तरीके से हम निकालते हैं।
ठीक, तो आप बताइए कि कोई ऑप्शन यहाँ पर से दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, यानी कि जो पहला वाला है वो सही है। वैसे देखा जाए तो फाइव नहीं होना चाहिए, यहाँ पर फाइव आई होना चाहिए, ठीक है ना। फाइव नहीं लिख सकते आप, फाइव तो आपका क्या है, खाली एक स्केलर है ना, उसको जब आप Matrix को एडिंग ऐड करेंगे तो Matrix के संग ही तो ऐड करेंगे ना, तो फाइव तो अपने आप में एक नंबर है, जब फाइव आई होगा तब जाके वो एक Matrix बनेगी, ठीक। तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है कि भाई three square plus two A minus five I is a right answer. ये इन्होंने थोड़ा सा ऑप्शन इसमें गलत दे रखे हैं, कोई बात नहीं, आप समझ गए होंगे। इसके बाद अगला देखिए, A and B are three three cross three matrix, then A B बराबर ज़ीरो क्या इम्प्लाइज करता है। देखिए आप खुद ही देखिए कि अगर ए बी बराबर ज़ीरो है तो इसका क्या मतलब है। देखिए अगर ए बी बराबर अगर नल Matrix है तो इसका मतलब ये है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी, अगर आप इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे वो भी नल आएगा, क्योंकि भाई नल Matrix का डिटर्मिनेंट तो क्या होता है, नल होता है। भाई आप ए बी का जब डिटर्मिनेंट निकालोगे तो उसको हम determinant of A into determinant of B लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इट सिंपली मीन्स दैट कि भैया या तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज़ीरो होगा या फिर डिटर्मिनेंट ऑफ बी ज़ीरो होगा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि आइदर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ज़ीरो और डिटर्मिनेंट ऑफ बी बराबर ज़ीरो। तो ये यहाँ से दोस्तों केस निकल के आता है। दोनों थ्री क्रॉस थ्री के Matrix हैं, या तो ए का ज़ीरो होगा या तो बी का ज़ीरो होगा। तो इस तरीके से देखा जाए तो सी ऑप्शन इसका राइट है। वैसे दोस्तों अगर देखा जाए तो इसमें डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ज़ीरो और डिटर्मिनेंट ऑफ बी बराबर ज़ीरो या बोथ ज़ीरो वाला केस भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन कायदे से देखा जाए तो बिल्कुल अगर आपको सही निकालना है तो इसका आइदर ए बराबर ज़ीरो और बी बराबर ज़ीरो या बोथ ज़ीरो ये भी चल सकता है, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सटीक यहाँ पर बैठता है। ओके, इसके बाद आपको बताना है कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। देखिए आपको बताना है कि इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सा इनकरेक्ट है। देखिए आप पहले देखिए A square minus B square. अब आप देखिए इसका लिखा हुआ है भाई A plus B into A minus B, ठीक है। अब आप जरा मल्टीप्लाई करिए, देखिए A square minus B square बराबर A plus B minus B. जब उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, देखिए ए स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा ए बी, क्योंकि आप मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस होगा बी ए और ये हो जाएगा माइनस बी स्क्वायर, ठीक है ना। तो अब आपको ऐसा तो नहीं दे रखा है कि भाई जो ए बी है और बी ए है वो दोनों के दोनों आपके इक्वल हैं, क्या आपको ऐसा दिया हुआ है? नहीं, है ना भाई। ए बी और बी ए की वैल्यू बराबर तो नहीं दे रखी है, generally they are not commutative. तो जब वो कम्यूटेटिव नहीं है तो उस केस में आप इसको कैसे लिख सकते हैं ना। जब ये आपके ए और ए बी और बी ए कम्यूटेटिव होंगे तभी तो जाके आपके इन दो, ये दोनों आपस में कैंसल्ड आउट होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जो ए बी है वो does not equals to B A, ऐसा तो आपको कुछ दे नहीं रखा। तो इस तरीके से देखा जाए तो पहला वाला जो स्टेटमेंट है दोस्तों वो इनकरेक्ट निकल आता है। बाकी को भी देख लेते हैं। देखिए ए ट्रांसपोज का जो ट्रांसपोज होता है वो ए होता है, तो बिल्कुल सही है। इसके बाद देखिए ये क्या रखा है कि भाई ए बी की पावर एन बराबर है आपका ए की पावर एन इंटू बी की पावर एन, बिल्कुल when A B are commute, जब ए बी आपके कम्यूट होंगे तो इस तरीके से हो सकता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि ए बी की पावर एन बराबर होता है ए की पावर एन इंटू बी की पावर एन। लेकिन इसके लिए क्या होना चाहिए कि ए और बी को कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करना चाहिए, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। इसके बाद आता है आपका ए माइनस आई और आपका है ये आई प्लस ए, ठीक है ना। आई प्लस ए को हम ए प्लस आई भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इस केस में देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A square plus A into I that is A, और फिर I into A minus A, और ये हो जाएगा माइनस आई की पावर टू, ठीक है ना। अब ए माइनस ए तो डेफिनेटली कट जाएंगे, ठीक है ना, वो तो है ही। तो यहाँ पर हो जाएगा भाई ए की पावर टू। अब because आई का जो पावर अगर हम टू करें तो अगेन आपका क्या आता है, आई आता है, क्योंकि ये आइडेम्पोटेंट होती है, ठीक है ना। तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, that is equals to I, ठीक। तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ए की आई की पावर टू करेंगे क्योंकि आइडेम्पोटेंट Matrix, आई को आई से मल्टीप्लाई करते हैं आई होता है, तो आइडेम्पोटेंट Matrix कहलाती है, तो आई की पावर टू आई हो जाएगी। तो इस तरीके से ये भी बिल्कुल सही है, ओके। तो यानी इसके पहला स्टेटमेंट गलत है, बाकी तीन बिल्कुल सही है। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला बड़ा अच्छा question, A is invertible matrix then the following is correct. देखिए ए इन्वर्टेबल कब होती है, ए इन्वर्टेबल तब होती है दोस्तों जब उसका ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, और ए इनवर्स कब एग्जिस्ट करेगा हम जानते हैं भाई, ए इनवर्स कब एग्जिस्ट करता है उसकी वैल्यू होती है adjoint of A upon determinant of A. तो इसका मतलब है कि भाई जो डिटर्मिनेंट ऑफ ए है should not be equal to zero, इसका मतलब है कि A should be non singular, ठीक है ना। तो जब नॉन सिंगुलर होगी तभी जाके वो एग्जिस्ट करेगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो इसका बिल्कुल जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है, बाकी देखा जाए तो ये बिल्कुल सारे के सारे गलत हैं, ठीक है ना। तो determinant of A should not be equal to zero, A inverse is singular बिल्कुल गलत है, ठीक है। और इसके बाद जो ये तो आपका ए इनवर्स का जो ट्रांसपोज होता है वो ए ए ट्रांसपोज के इनवर्स के बराबर होता है, ए इनवर्स is multi valued नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये इसका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। इसके बाद देखिए दोस्तों विच ऑफ द फॉलोइंग, आपको चार स्टेटमेंट आपको दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन से करेक्ट हैं या इनके कौन कौन से कॉम्बिनेशन सही है। देखिए सबसे पहला वाला है कि adjoint of symmetric matrix is symmetric. देखिए आपको बताना है कि जो सिमेट्रिक Matrix का एडजॉइंट होता है वो भी सिमेट्रिक होता है, ठीक है। सिमेट्रिक का मतलब क्या होता है आपको जानते हैं कि भाई ए ट्रांसपोज किसके बराबर होता है, ए के बराबर होता है, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक Matrix देखते हैं। तो इसी तरह से देखना है कि भाई जो एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज है वो क्या एडजॉइंट ऑफ ए के बराबर आएगा। अभी हमने दोस्तों पढ़ा था कि भाई जो एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज होता है वो होता है एडजॉइंट ऑफ ए ट्रांसपोज, ठीक है ना।
तो अभी हमने देखा है भाई जो ए का जो ट्रांसपोज है वो तो ए के बराबर है, तो ये हो जाएगा भाई एडजॉइंट ऑफ ए। तो इसका मतलब ये है कि एडजॉइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज एडजॉइंट ऑफ ए आ रहा है, तो इसका मतलब पहला स्टेटमेंट तो राइट है, ठीक है। इसके बाद adjoint of unit matrix is also unit matrix, चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ यूनिट Matrix, देखिए यूनिट Matrix, यूनिट Matrix क्या होती है, आई। आपको बताना है कि जो एडजॉइंट ऑफ आई है क्या वो फिर से आपका आई होता है। देखिए आप चेक करिए, आपको पता है भाई जो आई का इन्वर्स होता है, आई का अगर आप इन्वर्स निकालते हैं तो वो आई होता है। क्यों होता है? क्योंकि आई इंटू आई बराबर आई होता है, ठीक है ना। जैसे ए बी बराबर आई होता है तो भाई आई अपना खुद का इन्वर्स होता है, ठीक है ना। तो अगर आप देखें आई इन्वर्स, तो आई इन्वर्स एक्चुअली क्या होगा, ये होगा adjoint of I upon mod of I, ठीक है ना। तो भाई मॉड ऑफ आई तो एक्चुअली होता है वन, तो एडजॉइंट ऑफ आई एक्चुअली क्या आ गया आपका, आई इनवर्स आ गया, और आई इनवर्स एक्चुअली क्या होता है, आई होता है, तो एडजॉइंट ऑफ आई बराबर क्या हो गया, आई हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है ना। दूसरा, पहला दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तीसरा स्टेटमेंट तो डेफिनेशन है, इसको तो हमने पच्चीस बार पढ़ दिया, A into adjoint of A बराबर ये तो होता ही है, ठीक है। इसके बाद अगला adjoint of a diagonal matrix is also a diagonal matrix. देखिए आपको मैंने कल वीडियो बताई थी डायगोनल वाला, जब मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था, ठीक है ना। तो जैसे आपके डायगोनल Matrix से डी वन डी टू से लेके डी एन, ठीक है ना। तो अब जब मैंने आपको इसका डी वन इनवर्स निकाला था तो भी क्या आया था, एक डायगोनल Matrix ही आई थी ना। तो जब भाई जब जब इनवर्स आपका डायगोनल Matrix आ रहा है तो डेफिनेटली जो एडजॉइंट होगा वो भी क्या होगा, डायगोनल Matrix ही होगा, होगा नहीं होगा। तो इस तरीके से देखा जाए तो दोस्तों चारों ऑप्शन इसके बिल्कुल राइट हैं। तो पह तो देखा जाए तो इसमें नन ऑफ दीज इसका राइट आंसर होना चाहिए, क्योंकि इन चारों में से कोई भी कॉम्बिनेशन सही नहीं बैठ रहा, तो यानी all of these are right, okay. तो इस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भाई आपको दिया हुआ है कि भाई alpha beta gamma minus alpha is to be a square root of two rowed unit matrix, then alpha beta gamma should satisfy the relation, okay, ठीक है। ये आपके सामने एक Matrix है, लेट सपोज करो मैं इसको ए मान लेता हूँ, is to be the square root of two rowed unit matrix. देखिए टू रोड यूनिट Matrix इसमें आपकी क्या होंगे, दो होंगे, तो उसको किससे दिखाएंगे, आई टू से। तो जो ए है, ए बराबर आपको दे रखा है under root of I two, okay. तो भाई अगर आप स्क्वायर को इधर ले आएंगे तो ए की पावर टू बराबर हो जाएगा आई टू, ठीक है। सिंपली आपको ये दिया हुआ है, बस आपने इसका यूज़ करना है। तो देखिए ए की वैल्यू आपकी कितनी है, ए की वैल्यू है देखिए दोस्तों alpha beta gamma minus alpha into alpha beta gamma minus alpha, ठीक है ना, बराबर आपको दे रखा आई टू। आई टू कितना होता है, ये होता है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ओके। अब आप बस इसका उपयोग करिए। तो देखिए इसका उपयोग कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा दोस्तों, सॉरी दोस्तों ये मिट गया तो कोई बात नहीं, इसको लिख लेते हैं। ए स्क्वायर बराबर है आपका आई टू, और फिर से मैं इसकी वैल्यू लिख देता हूँ। ये आपका कितना था, ये था alpha beta gamma minus alpha into आपका alpha beta gamma minus alpha, ठीक है ना, ये बराबर है आपका आई टू के, ठीक। आई टू की वैल्यू कितनी होती है यहाँ पर लिख देते हैं वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। अब आप इसको मल्टीप्लाई करिए तो देखिए मल्टीप्लाई करेंगे कैसा होएगा, देखिए alpha square plus beta gamma, ठीक है। इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा alpha beta minus alpha beta zero हो जाएगा, फिर alpha gamma minus alpha gamma ये भी ज़ीरो हो जाएगा, और फिर यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा अल्फ़ा बीटा, तो ये हो जाएगा देखिए अल्फ़ा बीटा, आप इसको और इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो हो जाएगा beta gamma beta gamma plus alpha square, okay, ये आ गया, बराबर आपको दे रखा है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। अब आप कंपेयर करें तो कंपेयर करेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा वन के, तो वन बराबर है आपका alpha square plus beta gamma, ठीक है। तो इस तरीके से देखा जाए तो one minus alpha square minus beta gamma बराबर ज़ीरो, ये इनके बीच में रिलेशन है। तो इस तरीके से जो बी ऑप्शन है दोस्तों वो आपका राइट है, ओके। तो one minus alpha square minus beta gamma ये आपका सही आंसर होना चाहिए, ठीक है, ओके। इस तरह से देखा है तो वैसे डी भी बिल्कुल सही बैठता, तो कोई बात नहीं, ये इसको आप छोड़ दीजिए, ये भी आपका सही देखा जाए तो डी भी इसका सही बैठता है, alpha plus beta alpha square plus beta gamma minus one बराबर ज़ीरो, कोई बात नहीं, बस आप इसको ध्यान में रखिए जो बी ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल राइट है, यानी one minus alpha square minus beta gamma बराबर आपका कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, for a matrix A is equals to A square plus I is equals to है नल मैट्रिक्स, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ए की वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है ना। आप दोस्तों इसको हिट एंड ट्रायल मेथड की आप मेथड से भी अपना सकते हैं। देखिए अगर आप डेफिनेटली इसका स्क्वायर करेंगे ए का, ये आपके सामने एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स का जो स्क्वायर होता है वो आपका क्या होता है, अगेन आपका एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। तो यहाँ पर ऑफकोर्स अगर आप आई प्लस आई करेंगे तो वो नल तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो आपका इनकरेक्ट हो गया। आप एक काम करिए इसको अपनाइए, ठीक है। तो ए बराबर आपका है, ये है माइनस आई ज़ीरो और ज़ीरो और माइनस आई, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब है कि अगर आप इसका स्क्वायर करेंगे, अगर आप इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस ऑफ आई आना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसका ए स्क्वायर करेंगे तो माइनस ऑफ आई। तो देखिए काम करके देखते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ये आ जाएगा आपका माइनस आई ज़ीरो ज़ीरो और माइनस आई, ठीक है। मैं एक काम कर रहा हूँ, इसका पावर टू निकाल के देख रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये और आप ये मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा आई का स्क्वायर, ठीक है ना, आई का स्क्वायर ये हो जाएगा ज़ीरो, फिर ये भी हो जाएगा ज़ीरो और ये बन जाएगा आई का स्क्वायर। आई का स्क्वायर एक्चुअली क्या होता है, माइनस वन होता है, तो माइनस कॉमन आ गया, तो ये हो जाएगा आपका one zero zero one, so that is minus I. तो इट सिंपली मीन्स दैट कि भैया जो ये वैल्यू है इसको सेटिस्फाई कर रही है, तो अगर ये सेटिस्फाई कर रही है तो यही ए की वैल्यू है। तो इस तरीके से दोस्तों इस क्वेश्चन को आप करेंगे। <clears throat> इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है if A is equal to है A I J M cross N is a matrix of rank R, then आपको ये बताना है। देखिए आपके पास एक Matrix है ए बराबर है A I J M cross N, ठीक है, और सपोज करो इसकी रैंक आपकी आर है, ठीक है, इसकी रैंक आर है। अब आप रैंक से क्या समझते हैं, देखिए रैंक का फंडा आप ये समझ लीजिए कि अगर एक ए की Matrix आर रैंक है तो इसका क्या मतलब है। देखिए इसका मतलब ये है कि जो ए की स्क्वायर सब Matrix हैं, ए की अगर आप स्क्वायर सब Matrix निकालेंगे जिनका ऑर्डर आर प्लस वन है, तो आर प्लस वन की जितनी भी आपकी स्क्वायर सब Matrix होंगी वो सारी की सारी क्या होंगी, सिंगुलर होंगी। सिंगुलर समझ रहे हैं ना, यानी कि उनका डिटर्मिनेंट की वैल्यू आपकी क्या आएगी, ज़ीरो आएगी, ठीक है। और एटलीस्ट एक स्क्वायर सब Matrix ऐसी होगी जिसका ऑर्डर आर है वो आपका नॉन सिंगुलर होगी। समझ में आ रहा है डेफिनेशन? सर डेफिनेशन को आप इसको समझिए कि ए की रैंक आर का मतलब ये है कि जितनी भी ए की स्क्वायर सब Matrix, ध्यान में रहे कि जब भी आप लेंगे तो स्क्वायर सब Matrix ही लेंगे, समझ में आ रहा ना। तो जो Matrix है वो आपकी स्क्वायर Matrix होंगी जिनका ऑर्डर आर प्लस वन है, यानी आर से एक ज़्यादा है। माना सपोज करो इसकी रैंक अगर पाँच है तो अगर इसमें जितनी भी पाँच से एक ज़्यादा वाली यानी छः सात आठ जितनी वाली भी होंगी वो सारी की सारी हायर ऑर्डर की आपकी क्या होंगी, सिंगुलर होंगी, यानी कि उनका डिटर्मिनेंट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, ठीक है ना। लेकिन जो आपका पाँच ऑर्डर की जो स्क्वायर Matrix होंगी या स्क्वायर सब Matrix होंगी उनमें से कम से कम एक आपकी नॉन सिंगुलर होगी, यानी कि उनके डिटर्मिनेंट की वैल्यू ज़ीरो नहीं होगी। ये रैंक का फंडा होता है, ठीक है ना। तो अब ये क्या हो सकता है कि जो आर है ना, जो ये आर है ये हो सकता है कि एम के बराबर भी हो सकता है और या फिर एन के बराबर भी हो सकता है। कहने का मतलब है इन दोनों में जो मिनिमम होगा उसके बराबर भी हो सकता है या फिर उससे लेस भी हो सकता है। कहने का मतलब है कि अगर सपोज करो ए की जो अगर Matrix है वो आपकी फोर क्रॉस थ्री की, अगर आप फोर क्रॉस थ्री है तो डेफिनेटली आप इसकी जब स्क्वायर सब Matrix लेंगे तो आप थ्री क्रॉस थ्री के लेंगे, ऑफकोर्स थ्री क्रॉस थ्री के लेंगे। जब आप थ्री क्रॉस थ्री के लेंगे तो हो सकता है कि इसका ये आपकी क्या निकल जाए, ऑफकोर्स नॉन सिंगुलर निकल जाए। अगर ये नॉन सिंगुलर हो जाएगी तो यही इसकी क्या होगी, रैंक होगी। तो कहने का मतलब है कि मिनिमम ऑफ एम और एन भी हो सकती है। लेकिन सपोज करो अगर इसकी स्क्वायर सब Matrix थ्री क्रॉस थ्री की अगर सारी की सारी ज़ीरो आ गई तो आप टू क्रॉस टू की देखेंगे तो, तो हो सकता है कि इसकी रैंक थ्री से भी छोटी चली जाए। तो इस तरीके से देखा जाए तो दोस्तों जो 52 का जो सी ऑप्शन है वो राइट है कि जो आर की वैल्यू है it should be less than equal to minimum of M comma N. चार और तीन में से जो मिनिमम होगा उसके बराबर भी हो सकती है या फिर उससे लेस भी हो सकती है। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसे आपके पास कोई Matrix है, सपोज करो अगर वो सिक्स कॉमा फाइव की है, ठीक है ना, तो आप जब सबसे पहले जो इसकी स्क्वायर Matrix ये अगर एम है ये एन है, तो अगर जब आप इसकी स्क्वायर सब Matrix लेंगे तो वो फाइव क्रॉस फाइव की होगी। अब आप फाइव क्रॉस फाइव को आप चेक करेंगे कि वो सिंगुलर है या नॉन सिंगुलर है, ठीक है ना। अगर वो सिंगुलर आ गई, ओके, अगर वो सिंगुलर आ गई तो इसका मतलब है कि इसकी जो रैंक है वो आपकी इससे भी नीचे, यानी आपको फोर क्रॉस फोर की चेक करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। यहाँ पर आप चेक करेंगे अगर ये सपोज करो नॉन सिंगुलर आ गई, तो अगर ये नॉन सिंगुलर आ गई तो इसकी रैंक आपकी क्या हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। तो फाइव हो गई तो इसका मतलब एम और एन जो दोनों में मिनिमम है, कौन है, एन मिनिमम है, तो इसकी रैंक आपकी पाँच आ गई। अब हो सकता है कि इसकी रैंक पाँच से भी नीचे हो जाए, हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि सपोज करो अगर ये सिंगुलर हो जाए तो डेफिनेटली हम अब आपकी लोअर सब Matrix को देखेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से जो अगर आपको रैंक की डेफिनेशन अच्छे से पता है तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं, ओके। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है देखिए, if I N is an identity matrix of order N then rank of I N is, ठीक। आपके पास एक आइडेंटिटी Matrix है, मैं आपको आई थ्री से दिखाता हूँ, ठीक है ना। I three देखिए, जो I three होती है वो आपकी कैसी Matrix होती है, ये होती है one zero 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 one zero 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 one, okay. अब ये थ्री क्रॉस थ्री की Matrix है, ठीक है। अब आप बताइए ये कैसी Matrix है, सिंगुलर है या नॉन सिंगुलर है? ये डेफिनेटली नॉन सिंगुलर है। नॉन सिंगुलर का मतलब है कि जो इसका डिटर्मिनेंट है वो ज़ीरो के बराबर नहीं है, ज़ीरो के बराबर नहीं है, उसकी वैल्यू एक्चुअली कितनी है, वन है। तो ऑफकोर्स जो इसकी रैंक है वो कितनी होगी, थ्री होगी, ठीक है। यानी कि इसकी जो रैंक है वो आपकी थ्री है। तो इस केस में आप देख सकते हैं कि अगर आप आई टू है, आई टू का भी डिटर्मिनेंट नॉन ज़ीरो है, तो आई टू भी आपकी क्या होती है, आपकी एक, एक तरीके से हम कह सकते हैं ये आपकी आ, आ, जो आपकी जो इसकी रैंक है वो आपकी कितनी होगी, टू होगी। तो इसी तरह से अगर आप I N निकालेंगे तो उसका भी आप एन क्रॉस एन की अगर आप Matrix निकालेंगे, इसका अगर आप डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो उसकी वैल्यू भी आपकी कितनी आएगी, नॉन ज़ीरो आएगी, यानी वो एक्चुअली किसके बराबर आएगी, वन के बराबर आएगी। तो hence we can say that the rank of matrix will be n. तो hence I N is an identity matrix of order n, तो उसकी रैंक हमेशा कितनी होगी, एन होगी। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा कि आपके पास कोई भी आइडेंटिटी Matrix है, जितना उसका ऑर्डर होता है वही उसकी रैंक होती है, ओके।
इसके बाद देखिए दोस्तों एक और interesting question, if A I J M cross N is a matrix of rank R and B is a square sub matrix of order R plus N, then आपको बताना है कि बी इन्वर्टेबल होगा, नॉट इन्वर्टेबल होगा, बी मे और मे नॉट बी इंटरबल या नन ऑफ दीज, ठीक है ना। अभी मैंने आपको बताया कि अगर ए की रैंक आर है तो इसका मतलब ये है कि इसकी जितनी भी स्क्वायर सब मैट्रिक्स होंगी आर प्लस वन की, वो आपकी क्या होंगी, वो होंगी दोस्तों क्या होंगी, सिंगुलर होगी। यानी कि सिंगुलर होगी तो डिटर्मिनेंट ऑफ बी डेफिनेटली क्या होगा, ज़ीरो होगा। अगर डिटर्मिनेंट ऑफ बी ज़ीरो आ गया तो भाई इसका इन्वर्स ही एग्जिस्ट नहीं करेगा। अगर इसका इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा तो ये इन्वर्टेबल नहीं होगा, क्योंकि बी आपकी क्या है, आपकी स्क्वायर सब मैट्रिक्स है ना आर ए की, और इसकी रैंक आर प्लस वन है, तो क्योंकि इस सॉरी इसका ऑर्डर आर प्लस वन है और आपको ए बता रखा है भाई ए की रैंक आर है, तो आर प्लस वन की जितनी भी स्क्वायर सब मैट्रिक्स होंगी वो आपकी सिंगुलर होंगी। अगर वो सिंगुलर है तो उनका इन्वर्स तो एग्जिस्ट करने से रहा, ठीक है ना। तो इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा तो डेफिनेटली आपकी क्या होंगी, वो इन्वर्टेबल नहीं होंगी। तो बी इसका राइट आंसर है, तो बी इज नॉट इन्वर्टेबल. इसके बाद next question, the rank of null matrices. अब आप बताइए कि जो रैंक ऑफ नल मैट्रिक्स है वो क्या होगी। सपोज करो आपके पास ये नल मैट्रिक्स है, ठीक। अगर आप ये टू क्रॉस टू की है, जब आप इसका डेफिनेटली आप इसका मॉडुलस निकालेंगे तो ये आपकी डेफिनेटली क्या निकलेगी, सिंगुलर निकलेंगी। अगर आप फिर वन क्रॉस वन का निकलेंगे वो भी सिंगुलर निकलेगी। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि जो रैंक ऑफ नल मैट्रिक्स है वो डज नॉट एग्जिस्ट होती है, यानी कि उसकी जो रैंक है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। ओके, क्योंकि अब आप देख सकते हैं कि आप रैंक ज़ीरो का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है। आप सीधे सीधे से देखेंगे भाई रैंक होती है तो वन होगी, टू होगी, थ्री होगी। तो इस केस में आप देख सकते हैं कि इसकी जो रैंक है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। ओके, इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि if A is again a matrix of order m cross n and B is a non-singular square sub matrix of order r। ठीक हो गया। देखिए अब वही उसी चीज़ का पहलू आ गया कि A आपकी मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर है m cross n और B एक ऐसी मैट्रिक्स है, इसकी सब मैट्रिक्स है स्क्वायर, जिसका मॉडुलस यानी कि अगर हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे वो आपका नॉन ज़ीरो आता है, यानी कि आपकी एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है और इसकी आपका ऑर्डर कितना आर है, ठीक है। तो अब क्या ए की रैंक आर होगी? देखिए ए की रैंक आर हो भी सकती है या फिर इससे ज़्यादा भी हो सकती है। देखिए इतना तो श्योर है कि ए की रैंक आर या आर से ज़्यादा होगी। देखिए क्योंकि आपका क्योंकि ए की सब मैट्रिक्स आर है वो नॉन सिंगुलर निकल गई, तो हो सकता है कि आर से ऊपर यानी आर प्लस वन हो सकता है वो भी आपकी क्या हो, नॉन सिंगुलर हो। तो आप श्योरली नहीं कह सकते कि जो रैंक ऑफ ए है वो आर होगी। हो सकता है कि आर प्लस वन वाला कोई आपकी Matrix सब Matrix जो कि स्क्वायर सब Matrix है वो भी नॉन सिंगुलर निकल आए, हो सकता है ना। तो इस केस में हम लिखेंगे कि जो रैंक ऑफ ए है वो greater than equals to R होगी, यानी आर के बराबर या फिर उससे ज़्यादा हो सकती है। ओके, तो इस तरह से देखा जाए तो कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर है। ओके, इसके बाद अगला देखिए, which of the following is correct. Okay, आपको बताना है कि डिटर्मिनेंट होता क्या है, ठीक है। Determinant is a square matrix, बिल्कुल गलत, क्योंकि आप देखिए डिटर्मिनेंट आपकी स्क्वायर Matrix, डिटर्मिनेंट कोई Matrix नहीं है, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट आपका क्या एक नंबर है, ठीक है ना। तो determinant is a number associated to the matrix, ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि देखिए आप किसी Matrix सपोज करो आपके पास एक टू क्रॉस थ्री की Matrix है, वन ये, ठीक है। अब आप बताइए क्या इसका आप डिटरमिनेंट निकाल सकते हैं? ये आपके पास टू क्रॉस थ्री की Matrix है, ठीक है ना। तो टू क्रॉस थ्री का आप डिटरमिनेंट नहीं निकाल सकते। तो डिटरमिनेंट के लिए क्या होना चाहिए? डिटरमिनेंट के लिए Matrix को आपका क्या होना चाहिए? स्क्वायर Matrix होना चाहिए। तो determinant is a number associated to the square matrix. Okay, तो डिटरमिनेंट वो नंबर है जो कि एसोसिएटेड होता है हमेशा किससे? स्क्वायर Matrix से। तो that is the right answer. Okay, तो यहाँ पर ये चीज़ों को अपने ध्यान में रखना है कि Matrix का ऑर्डर जब आपका स्क्वायर होगा, यानी कहने का मतलब सेम होगा एम क्रॉस एम का, तभी जाके उस पर डिटरमिनेंट आप उससे एसोसिएट कर पाएंगे, उसका डिटरमिनेंट निकाल पाएंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों, अब ये क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इजी हैं। Let A be the square matrix of order n cross n and K be the scalar, then K A. अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया, बताइए के ए क्या हो जाएगा। देखिए एक Matrix है एन क्रॉस एन की, तो क्या हो जाएगा, के की पावर है इंटू ए। ओके, बहुत सिंपल है। तो इस तरह से सी इसका राइट आंसर है। ए आपका एक स्क्यू सिमेट्रिक Matrix है of odd order then determinant of A. देखिए आप बताना है कि एक स्क्यू सिमेट्रिक Matrix है और आपको इसका डिटर्मिनेंट को फाइंड आउट करना है। तो देखिए दोस्तों आप इसको किस तरीके से करेंगे। ए आपकी स्क्यू सिमेट्रिक Matrix है। देखिए स्क्यू सिमेट्रिक Matrix क्या होती है, जिसका ट्रांसपोज क्या होता है, माइनस ऑफ ए के बराबर होता है, ठीक है ना। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर हम दोनों साइड डिटर्मिनेंट ले लेते हैं। ओके, यानी कि दोनों साइड हमने डिटर्मिनेंट ले लिया, ठीक। ओके, अब आप बताइए, क्योंकि ये तो भाई ऑड ऑर्डर है, ठीक है ना। अब ये तो हम जानते हैं भाई जो ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट होता है वो ए के डिटर्मिनेंट के बराबर होता है, ठीक है। अब आप ये बताइए, क्योंकि ये ऑड ऑर्डर की है, जैसे इसका ऑर्डर होगा थ्री फाइव सेवन, तो जब माइनस कॉमन आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस वन की पावर क्या हो जाएगा, टू एन प्लस वन, जो भी रहेगा ऑड ही रहेगा, है ना। तो माइनस वन की power two n plus one of course क्या होगा, माइनस होगा, होगा नहीं होगा।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ दे रखा है कि it is of odd order, तो ऑड ऑर्डर है तो जो माइनस है, माइनस वन की पावर थ्री, माइनस वन की पावर वन, माइनस वन की पावर फाइव, वो कॉमन आएगा, है ना। तो माइनस ही आना है, तो इधर से क्या हो जाएगा भाई, टू डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ज़ीरो, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर हो जाएगा ज़ीरो। ध्यान रहे कि इसका मॉडुलस डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ज़ीरो आएगा, ये तभी आएगा जब आपका क्या होगा, ऑड ऑर्डर होगा, ठीक है। ये मैंने आपको बताया भी था पहले अपने उसमें। तो skew symmetric matrix of odd order है तो उसका डिटर्मिनेंट हमेशा ज़ीरो होता है, लेकिन इवन ऑर्डर है तब वो केस नहीं होता, ठीक है ना। अगर इवन ऑर्डर है तब ये केस नहीं आएगा, क्योंकि इवन में क्या हो जाता, प्लस हो जाता, तब आप इसका डिटर्मिनेंट इस तरीके से फाइंड आउट नहीं कर सकते, ठीक है। ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है। अगर आपको ये सारे रूल पता है तो आप इसको ईजिली आप बस टिक करेंगे, आपको इतना भी सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, if A be the A be the skew symmetric matrix of even order. देखिए अभी इवन ऑर्डर वाला मैंने आपको बताया था, तो आपको बताना है कि is a square is not a square is always zero none of these. देखिए एक काम करते हैं, इसको चेक करके देख लेते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। मैं इसके लिए काम करता हूँ, आपके सामने एक Matrix लिखता हूँ जो कि आपकी क्या है, स्क्यू सिमेट्रिक Matrix है, ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री की। देखिए ये आपका है जीरो टू माइनस थ्री और माइनस टू ज़ीरो फाइव और फिर है थ्री माइनस फाइव और ज़ीरो, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं ये आपके सामने एक स्क्यू सिमेट्रिक Matrix है जिसका अगर हम ट्रांसपोज लेंगे तो वो आपका इसके नेगेटिव के बराबर आएगा, ठीक है ना। तो अब इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा यहाँ पर अभी हमें इसको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, देखिए इसका मैं डिटरमिनेंट ले लेता हूँ, ठीक है। जब आप इसका डिटरमिनेंट लेंगे तो क्या होगा इस केस में, इस केस में जब आप इसका डिटरमिनेंट लेंगे, देखिए पहले का तो हो जाएगा ज़ीरो, फिर ये हो जाएगा माइनस टू इंटू, देखिए ये और ये जाएगा तो ये हो जाएगा आपका माइनस फिफ्टीन, एंड then इसके बाद हो जाएगा माइनस थ्री, ये आपका कटेगा तो फाइव टू ज़ा होता है आपका कितना, टेन, ठीक है। फाइव टू ज़ा होता है आपका टेन, टेन माइनस थ्री, ठीक। तो इस तरीके से अगर आपका देखा जाए तो ये फिफ्टीन टू ज़ा हो गया आपका थर्टी, थर्टी, फिफ्टीन टू ज़ा हो गया आपका thirty, thirty minus thirty, that is zero, okay, ठीक है। क्योंकि ये ऑड ऑर्डर की हमें चाहिए तो एक काम करते हैं, पहले ऑड ऑर्डर की चेक कर लेते हैं। ऑड ऑर्डर की तो हमेशा ज़ीरो ही आती है, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं इवन ऑर्डर की चेक करता हूँ, ठीक है।
तो दोस्तों ये आपके सामने एक Matrix मैंने लिखी हुई है यहाँ पर, जो कि इवन ऑर्डर की है। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आपकी एक स्क्वायर आ रही है, तो हम कह सकते हैं कि आपकी स्क्वायर आएगी, क्योंकि अगर आप इसका एडजॉइंट अगर सॉरी अगर आप इसका ट्रांसपोज लेंगे तो माइनस ही आ जाएगा आगे से, तो टू का स्क्वायर आ रही है। तो ठीक है, आप इस तरह से कह सकते हैं कि ये आपकी एक स्क्वायर होगी, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, इट इज़ अ स्क्वायर. अब आप एक काम करिएगा, फोर क्रॉस फोर के लिए भी आप चेक कर सकते हैं। फोर क्रॉस फोर के लिए अगर आप इवन ऑर्डर में अगर आप टू क्रॉस टू के लिए देखेंगे तब तो वो जीरो ही आएंगे, क्योंकि सॉरी वो आपकी स्क्वायर ही आएंगे, क्योंकि इसके तो आपके जितने भी डायगोनल वाले एलिमेंट होते हैं जीरो ही होते हैं। तो अगर आप इसमें देखें तो ये आपकी जीरो जीरो ही आएंगे। आप, आप कोई से भी देख लीजिए फोर माइनस फोर, तो हमेशा क्या आएगी, स्क्वायर ही आएगी, ठीक है ना। लेकिन फोर क्रॉस फोर में भी आप इसको चेक करके देखेगा तो वो भी आपकी क्या आएगी, स्क्वायर ही आएगी। तो A is a skew symmetric matrix, अगर इवन ऑर्डर है तो वो आपकी क्या होती है, स्क्वायर होती है, ठीक है। इसके बाद अगला ऑर्थोगोनल Matrix का आपके सामने एक एग्जांपल आ गया कि if A is an orthogonal matrix then आपको बताना है कि क्या वैल्यू रहेगी। ऑर्थोगोनल Matrix क्या होती है दोस्तों? ऑर्थोगोनल का मतलब ये होता है दोस्तों कि A into A transpose बराबर हो जाता है आई, ओके। यानी कि जो ए ट्रांसपोज है दोस्तों वो ए इनवर्स का जब काम करने लग जाए। एक काम करते हैं, दोनों तरफ में अगर डिटर्मिनेंट ले लूँ तो जो आई का डिटर्मिनेंट है वो क्या हो जाता है, वन हो जाता है, ठीक है। तो हम इसको क्या ले सकते हैं, determinant of A into determinant of A transpose is equals to one. As we know that कि भाई डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज होता है वो भी डिटर्मिनेंट ऑफ ए के बराबर हो जाता है, तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट ऑफ ए का square is equals to one, so determinant of A बराबर आपका कितना हो जाएगा, प्लस माइनस वन। बहुत सिंपल है। तो इस तरीके से दोस्तों इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं, ओके। यहाँ पर I hope कि आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक। इसके बाद अगले देखिए, A is a non singular matrix, square matrix है, देन आपको determinant of adjoint of A निकालना है। देखिए एडजॉइंट ऑफ ए की जो वैल्यू होती है डिटर्मिनेंट, वो आपकी कितनी होती है, मैंने आपको पहले ही बताया है, मॉड ए की पावर कितनी हो जाएगी, एन माइनस वन होती है, ठीक है ना। इसको हमने पहले भी प्रूफ किया है, ठीक है। हम इसको बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं। जैसे क्या होता है, A into adjoint of A बराबर आपका कितना होता है, ये होता है mod of A into I, ठीक है ना। अब आप एक काम करिए, बोथ साइड अगर आप डिटर्मिनेंट ले ले तो mod of A into mod of adjoint of A हो जाएगा, ठीक है ना, is equals to mod of mod of A. तो जब आप इसमें mod of mod of A लेंगे तो इसमें से आप जब आपका देखिए ये तो आपका एक स्केलर है, अभी हमने पढ़ा कि भाई जो के इंटू ए की का अगर आप मॉड लेंगे तो के की पावर एन हो जाता है। तो इसी तरीके से ये जब बाहर आएगा तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन हो जाएगा और डिटर्मिनेंट ऑफ आई एन ये आपका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है ना। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना। तो ये हो जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए बराबर हो जाएगा मॉड ऑफ ए की पावर एन माइनस वन। तो इस तरीके से दोस्तों ये बनता है, ठीक है ना। यहाँ पर वाला कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए, क्योंकि ये आपका एक स्केलर है, इसको k मान लो तो k इंटू आई की पावर एन। अब भी हमने पढ़ा था भाई डिटर्मिनेंट ऑफ के ए, अगर a का एन क्रॉस एन है ऑर्डर तो k जब बाहर आएगा तो k की पावर एन हो जाएगा। तो ऐसे ही यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, a की पावर एन हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों इसको सॉल्व किया जाता है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, इसके बाद देखिए दोस्तों एक और क्वेश्चन जो कि बिल्कुल ऊपर वाले के तरह ही है लेकिन थोड़ा सा घुमा रखा है। A is a square matrix है and C I J be the cofactor of A I J, तो और आपको दे रखा है, तो बताइए मॉड ऑफ सी की वैल्यू क्या होगी। देखिए सेम टू सेम वैसा ही है। अब आप मुझे बताइए कि भाई जो एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन क्या होती है। एडजॉइंट ऑफ ए की जो डेफिनेशन होती है दोस्तों वो ये होती है कि जो को फैक्टर Matrix है ना उसका ट्रांसपोज होता ही नहीं होता है। तो आप, आप बताइए जो को फैक्टर Matrix है उसका ट्रांसपोज ही एक्चुअली एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू होती है। ए के जितने भी को फैक्टर हैं उनका आप निकालिए, उसका ट्रांसपोज कर दीजिए। तो अगर मैं इन दोनों तरफ में अगर मैं मॉड कर दूं, अगर मैं दोनों का मॉड ले लूं तो ये हो जाएगा मॉड ऑफ सी ट्रांसपोज। अब mod of C transpose actually क्या होगा, मॉड ऑफ सी ही होगा। अभी हमने एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू निकाली थी, बताओ क्या निकाली थी दोस्तों, मॉड ऑफ ए की पावर एन माइनस वन निकाली थी ना। तो एक्चुअली जो मॉड ऑफ सी की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, mod of A N minus one, ठीक है ना। तो किस तरीके से देखिए हम इसको निकाल सकते हैं। एडजॉइंट ऑफ ए की जो डेफिनेशन होती है वो यही होती है कि जो को फैक्टर Matrix है उसका ट्रांसपोज, आपको ए इनवर्स निकालना आता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। इसके बाद है अगला, if A is a non singular square matrix of order n then the rank of A is. अब देखिए A is a non singular square matrix of order n है, पहले ही आपको दे दिया कि ए आपकी नॉन सिंगुलर स्क्वायर Matrix है जिसका ऑर्डर एन है, तो देन आप ये बताइए कि इसकी रैंक क्या होगी। ऑफ कोर्स इसकी जो रैंक होगी वो क्या होगी, एन ही होगी, यानी इक्वल्स टू एन होगी, ठीक है ना। क्योंकि आपको सब Matrix की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर ये खुद ही अपने आप में एक Matrix है, ठीक है ना। तो रैंक का तो फंडा ही यही है ना कि भाई आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपका क्या होना चाहिए, does not equals to zero होना चाहिए। अगर determinant of A does not equals to zero है, सब अब आपको सब Matrix निकालने की जरूरत नहीं, खुद अपने आप में ही वो स्क्वायर Matrix है और उसका ऑर्डर एन है, यानी एन क्रॉस एन की Matrix है, और determinant of A does not equals to zero आ रहा है, यानी कि नॉन सिंगुलर है, तो इसका मतलब उसकी रैंक आपकी एन के बराबर होगी, ठीक है ना। रैंक की डेफिनेशन अच्छे से आती है तो कोई दिक्कत नहीं है इन क्वेश्चन को करने में, ठीक। इसके बाद अगला, अब देखिए दोस्तों वही क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया था कि A is a matrix such that there exists a square sub matrix of order R which is non-singular and every square submatrix of order r plus 1 or more is singular, then rank of A of course क्या हो जाएगी, रैंक ऑफ A हो जाएगी R हो जाएगी। अभी तो हमने इसके बारे में डिस्कस किया, ठीक है ना। यानी कि A अगर आपके पास कोई Matrix है M क्रॉस एन की और इसकी एवरी स्क्वायर Matrix, एवरी इसकी जो स्क्वायर Matrix है जिसका ऑर्डर R है, वो आपकी क्या है, नॉन सिंगुलर है, ठीक है ना, या फिर हम कह सकते हैं एनी यानी एटलीस्ट वन जो आपकी है वो आपकी नॉन सिंगुलर है, यानी कि इसका जो डिटर्मिनेंट है वो आपका जब बी मान लेते हैं वो नॉन ज़ीरो के बराबर है, यानी ज़ीरो के बराबर नहीं है, ठीक है। और every square sub matrix of order R plus one, यानी आर प्लस वन या उससे ऊपर की वो सिंगुलर है, यानी उनका डिटर्मिनेंट ज़ीरो है, तो यही तो रैंक की डेफिनेशन है ना, तो रैंक ऑफ ए क्या हो जाएगी, आर हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला, rank of A, let A be the matrix of rank R, then आपको बताना है रैंक ऑफ ए ट्रांसपोज क्या होगा, ठीक है। अब आप बताइए कि रैंक ऑफ ए ट्रांसपोज क्या होगा। देखिए दोस्तों, जैसे हमारे पास ए कोई Matrix है वो एम क्रॉस एन की है, ठीक है। अब आप बताइए इसकी रैंक होती क्या है। इसकी रैंक एक्चुअली मैंने आपको बताया था वो होती है minimum of M comma N से लेस या उसके बराबर, होती ही नहीं होती है, ठीक है ना। अब आप बताइए कि अगर मैं इसका ट्रांसपोज निकालूंगा तो इसका जो ट्रांसपोज हो जाएगा वो तो हो जाएगा एन कॉमा एम, होगा नहीं होगा, तो एन कॉमा होगा, हो, एन होगा तो फिर से जो रैंक ऑफ जो ए ट्रांसपोज होगा वो भी तो आपका वही होगा ना, less than minimum of N comma M हो जाएगा। तो एम कॉमा एन करो चाहे एन कॉमा एन, कोई फर्क पड़ता है? नहीं पड़ता। तो इसका मतलब जो है कि जो रैंक ऑफ ए ट्रांसपोज है वो भी आर के ही बराबर होगी, ठीक है। तो आपको इसमें ध्यान में रखना है कि जो ए अगर Matrix है उसकी रैंक आर है तो ए ट्रांसपोज की भी वही रैंक होती है, ओके। इस चीज़ को अपने ध्यान में रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, लेट ए बराबर A I J M cross N be the matrix such that कि भाई ए आई जे बराबर वन है for all I comma J, then आपको बताना है कि रैंक ऑफ ए क्या होगी। ठीक हो गया। अगर आपके पास एक Matrix है वहाँ पर सारी एंट्री वन के बराबर हैं, अगर सारी एंट्री वन के बराबर हैं तो क्या होगा। देखिए दोस्तों, इसका मतलब ये है कि आपके पास कोई Matrix है, अगर उसमें सारे एलिमेंट वन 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 है, मतलब वन है, तो तब क्या होगा। देखिए सपोज करो मैं थ्री क्रॉस थ्री की Matrix ले लेता हूँ, ठीक है। लेट सपोज करो मैं थ्री क्रॉस थ्री की Matrix ले लेता हूँ, ये आपके सामने है, ठीक। अब आप बताइए कि अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालूंगा तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो आएगी। आप निकाल सकते हैं इसको, देखिए ये हो जाएगा वन माइनस वन ज़ीरो, फिर यहाँ पर one minus one zero, one minus one zero हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए अगर मैं टू क्रॉस टू की भी Matrix लेता हूँ तो वो भी, इसका भी जो डिटर्मिनेंट है वो भी ज़ीरो आएगा। कहने का मतलब ये भी आपकी सिंगुलर है, ये भी सिंगुलर है। इसी तरह से अगर आप फोर क्रॉस फोर की ले लो, फोर क्रॉस फाइव की ले लो, तो उनकी भी जो रैंक है आप देख सकते हैं, आप जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे इनकी वैल्यू ज़ीरो होती जाएगी। तो कहने का मतलब है कि अगर आप थ्री टू तक जाएंगे तो इनकी सभी वैल्यू क्या होने वाली है, ज़ीरो होने वाली है, इनके डिटर्मिनेंट की वैल्यू ज़ीरो होने वाली है, यानी कि ये सारे के सारे सिंगुलर हैं।
अब इसके बाद जो अगली Matrix होगी जिसमें आपका एक सिंगल एलिमेंट होगा यानी कि वन। अब ऑफकोर्स इसका ये क्या होगी, आपका इसका जो डिटर्मिनेंट है वो ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता, उसकी वैल्यू तो वन आएगी। तो ऑफकोर्स जो इसकी रैंक है वो क्या हो जाएगी दोस्तों, वन हो जाएगी। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि इसकी जो रैंक है वो वन हो जाएगी, यानी कि एक आपके पास एक ऐसी Matrix है जिसमें सारी एंट्री अगर वन के बराबर हैं तो उसकी रैंक भी आपकी वन होती है, क्योंकि आप जितने भी उसके स्क्वायर सब Matrix लेंगे जिनका ऑर्डर दो या दो से ज़्यादा होगा वो सारी की सारी ज़ीरो हो जाएंगी। उनकी अगर आप वैल्यू निकालेंगे, यानी कि अगर वो सारी की सारी आपकी क्या होंगी, सिंगुलर होंगी, ठीक है ना। आप देख सकते हैं, ठीक। जैसे अगर आप सपोज करो फोर क्रॉस थ्री की निकालो तो आप जैसे इस तरह से अगर आप निकालते हो फोर क्रॉस थ्री में क्या होगा भाई, आपकी चार रो होंगी, ठीक है, ये ये ठीक है ना। अब आप जैसे इसमें चार चार रो होगी और आपके तीन कॉलम होंगे, तो अब आप क्या करोगे कि आप इसकी एक स्क्वायर सब Matrix निकालोगे थ्री क्रॉस थ्री की। अब थ्री क्रॉस थ्री की निकालोगे तो वो ऑफकोर्स क्या निकलेगी, वो आपकी सिंगुलर निकलेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान में रखना है आपको कि एक आपके सामने का Matrix है, अगर उसमें सारी एंट्री वन है तो उसकी रैंक हमेशा क्या होती है, वन होती है, ठीक। ये आपको सीधे सीधे रूल हैं, इनको ध्यान में रखना है। इसके बाद अगला आता है सिक्सटी एट क्वेश्चन जो है, if A be the non zero column matrix of order m cross 1 and B is a non-zero row matrix of order 1 cross n, then rank of AB equals. देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे। देखिए A is non zero column matrix है जिसका ऑर्डर m cross one है और B आपका नॉन जीरो रो Matrix है जिसका ऑर्डर वन क्रॉस एन है। देखिए A आपकी कॉलम Matrix है। देखिए कॉलम Matrix किस तरह से होगी, इस तरीके से होगी, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर लिख लेता हूँ। देखिए ये होगा A one one, A one two से लेकर आपका क्या हो जाएगा, ए, ए आपका हो गया वन एम, ठीक है। ये आपकी नॉन जीरो कॉलम Matrix है, ठीक है ना। कॉलम Matrix आपकी इस तरीके से है, ठीक। यानी कि आपका एम क्रॉस वन की इसमें एक ही कॉलम है, लेकिन आपकी रोज आपकी क्या है, आपकी इसमें सॉरी ये ए टू वन होगा, I am sorry, I am sorry, ये हो जाएगा A, A M one, okay, M one. इसी तरह से अगर आप बी निकालें तो बी आपकी क्या है, सिर्फ रो Matrix है। देखिए रो Matrix कैसे होगी आपकी, इस तरीके से होगी, B one one, B one two से लेकर आपका कितनी होगी, बी वन और आपकी क्या होगी, एन, ठीक है। अगर आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ऑब्वियसली आपकी एम क्रॉस एन की Matrix आएगी। देखिए ए बी अगर आपकी क्या आएगी, एम क्रॉस एन की Matrix आएगी। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है नॉन जीरो है, तो इसमें आपके नॉन जीरो एलिमेंट नहीं रहेंगे। देखिए आप इसको कह देंगे क्या होगा, A one one B one one, फिर इसके बाद क्या होगा आपका पहली रो पहला कॉलम, फिर इसके बाद ए वन वन, फिर बी वन टू, ठीक है, इस तरह से चलता रहेगा। और लास्ट में आपका कितना आ जाएगा, ए वन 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 और बी वन एन, ये ठीक है, इसी तरह से अब सेकंड वाला चलेगा A two one B one one, इसी तरह से A two one B one two, same process चलती रहेगी, फिर हो जाएगा A two one B one N, ठीक, और लास्ट में इस तरह से आ जाएगा। ठीक, अब आप अगर यहाँ पर देखें, देखिए सारे एलिमेंट होंगे आपके नॉन जीरो, क्योंकि आपसे कह रखा है कि A is a non zero column matrix, तो ये तो नॉन जीरो है। तो आप जब इनके माइनर लेंगे, देखिए आप टू क्रॉस टू का माइनर ले लीजिए, कोई भी एक उठा के ले लीजिए। देखिए क्योंकि ये तो नॉन जीरो है, ये सारे के सारे नॉन जीरो हैं, तो अगर आप इसका माइनर उठा के देखें, तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करें, इसका क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे, तो देखिए क्या आएगा, A one one B one one A two one B one two. तो यहाँ पर देखिए A one one B one one A one two B one two, ये दोनों को करेंगे तो ये ज़ीरो आ जाएगा। ओके, तो कहने का मतलब ये है कि जितने भी आप इनके टू क्रॉस टू के माइनर्स लेंगे वो सारे के सारे आपके ज़ीरो हो जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि वो सारे के सारे क्या होंगे, सिंगुलर होंगे। तो इसका ऑब्वियस सी बात है कि जो इसकी रैंक है वो टू से छोटी हो जाएगी। ठीक है, इसी क्रॉस इसी तरीके से आप थ्री क्रॉस थ्री के ले सकते हैं, सब Matrix फोर क्रॉस फोर के लेंगे, वो सारे के सारे ज़ीरो हो जाएंगे। मेरा बस आपको मोटिव था कि आपको बस टू क्रॉस टू का दिखा दो, तो जैसे टू क्रॉस टू के हो रहे हैं वैसे इससे ऊपर के भी सारे ज़ीरो हो जाएंगे। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो रैंक ऑफ ए बी है वो क्या होगी, टू से लेस होगी, तो ऑब्वियसली क्या होगी, वन होगी। ठीक है, तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि जब आपकी A non zero column matrix है, नॉन जीरो, ध्यान रहे कि नॉन जीरो, कोई भी एलिमेंट इसमें जीरो नहीं है। अगर ये जीरो हो जाएगा तो, तो भैया खेल बिगड़ जाएगा। लेकिन आपसे कह रखा है नॉन जीरो है, तो जब आप इनका प्रोडक्ट करेंगे, जब यानी आप इसको, आप इस सब Matrix को लेंगे जो कि आपकी टू क्रॉस टू की Matrix है, सब स्क्वायर Matrix, तो जब आप इसको देखेंगे तो ये आपको सिंगुलर मिलेगी, सिंगुलर यानी इसका डिटर्मिनेंट जीरो मिलेगा। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि जो इसका रैंक है वो आपकी वन के बराबर होगी। I hope कि अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, if A is invertible matrix then determinant of A inverse. देखिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स जैसे कि हमने आपको बताया था कि क्या होगा, ये हो जाएगा one upon determinant of A. ठीक है ना, तो determinant of A inverse actually क्या होता है दोस्तों, डिटर्मिनेंट मतलब आप इस तरीके से उसको निकाल सकते हैं, one upon determinant of A होता है। ठीक है, इस चीज़ को अपने ध्यान में रखना है। ओके, आप चाहें तो इसको प्रूव भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको a into ए इनवर्स बराबर आपका क्या होता है, आई होता है। ठीक है, तो आप एक बोथ साइड आप डिटर्मिनेंट ले लीजिए, तो a into ए इनवर्स बराबर हो जाएगा आपका determinant of I, that is one. तो मॉड ए मतलब determinant of A into determinant of A inverse बराबर वन, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स बराबर क्या हो जाएगा, one upon determinant of A. तो बहुत ईजी है, ज़्यादा इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। A and B are two matrix such that rank of A M है, रैंक ऑफ बी एन है, तो क्या रिलेशंस में सही होगा। देखिए आप हमेशा दोस्तों ध्यान में रखिए कि अगर रैंक ऑफ ए जो रैंक ऑफ ए बी होता है, कहने का मतलब है रैंक ऑफ ए बी होता है, it is always less than equals to rank of A. ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। इसी तरह से जो रैंक ऑफ ए बी है वो हमेशा लेस देन इक्वल्स टू होता है रैंक ऑफ बी, ठीक है, दोनों के रैंक से आपका हमेशा लेस या उसके इक्वल होता है, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करें रैंक ऑफ ए बी की, तो इसका मतलब ये है वो लेस देन होगा जो इन दोनों में से मिनिमम होगा, ठीक है। तो जो मिनिमम होगा rank of A comma rank of B, तो ये इनका रिलेशन है, ठीक है ना। तो जो रैंक ऑफ ए बी होता है वो it is always less than equal to minimum of rank A. जब आप इन दोनों रिजल्ट को कंबाइन करेंगे तो इस तरीके का आपका रिजल्ट निकल के आएगा। जो इन दोनों में से मिनिमम होगा उसमें उसकी रैंक के वो बराबर हो सकता है, लेकिन उससे भी वो क्या हो सकता है, कम हो सकता है। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। इसके बाद if A is an invertible matrix and B is a matrix, then आपको बताना है कि रैंक ऑफ ए बी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। देखिए दोस्तों इसको हम कैसे करेंगे, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से देखिएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि जो रैंक ऑफ ए बी होता है वो आपका लेस देन इक्वल्स टू होता है रैंक ऑफ ए, ठीक है। इसी तरह से rank of A B is less than equals to होता है रैंक ऑफ बी। इसको आपने ध्यान में रखना है बिकॉज ए इज इन्वर्टेबल, तो ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ए अगर इन्वर्टेबल है तो उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ठीक है ना। तो अब जो मैं एक काम करता हूँ, जो रैंक ऑफ बी है ना, यानी बी को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, देखिए बी है, बी को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, कैसे, ऐसे लिख सकता हूँ, A inverse into A B लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ, क्योंकि ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो A inverse A, A inverse into A तो आई हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब आप देखिए इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ करिए। देखिए रैंक ऑफ ए बी क्या होता है, less than equals to rank of A, एक Matrix ए है, एक Matrix ए है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ less than equals to rank of A B, ठीक है। क्या किया मैंने, मैंने बी की जगह पे A inverse into A B लिख दिया, और आपको पता है ए इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ rank of A B is less than equals to rank of A. तो रैंक ऑफ ए इनवर्स ये अपने आप में Matrix है, ये अपने आप में Matrix है, तो मैंने लिख दिया rank of A B, of course होगा। तो यहाँ से आ गया भाई rank of B is less than equals to rank of A B. लेकिन अभी हमने पढ़ा कि भाई जो रैंक ऑफ ए बी होता है वो तो less than equals to rank of B होता है। जैसे यहाँ पर है rank of A B is less than equals to rank of A, या फिर हम इसको लिख सकते हैं rank of A B is less than equals to rank of B. तो इस तरीके से देखा जाए तो ये अगर आप इक्वेशन नंबर वन और टू को देखें इनइक्वालिटी को, तो यहाँ से क्या हो जाएगा भाई, rank of A B must be equals to क्या होना चाहिए, रैंक ऑफ बी हो जाना चाहिए, ओके, क्योंकि आपका ये लॉ ऑफ रिवर्सिबिलिटी से हो गया प्रूफ, ठीक। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे भाई rank of A B is less than equals to rank of A, या फिर आप लिख सकते हैं rank of A B is less than equals to rank of B. तो बी क्योंकि ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो हमने इसको इस तरह से लिख दिया और यहाँ पर हमने इसी थ्योरम का यूज़ कर दिया और बस इसको प्रूफ कर लिया, ठीक। तो इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं, ठीक। दोस्तों ये थे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन एमसीक्यू जो कि Matrix एंड डिटर्मिनेंट पर बेस्ड थे। आई होप कि आपको पसंद आए होंगे और आपको एग्जाम में काफ़ी मदद करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.